Hello student, welcome back to my youtube channel. So, let's start next exercise. Exercise असी करन जा रहे है, 2.1. So, असी आच कोश्य नंबर करांगे, first. ठीक है? So, let's start with the first part. इना ने पुच्या, which of the following expression are polynomial? polynomial असी दसना या नीचे देती हुई expression से विचो कौन polynomial है? इन वन विरियेबल. बच्चि विरियेबल की हुँदा? अगर पूरी equation देविचे सिर्फ x या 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 मलता वन विरियेबल हा. मान लोना ने y भी यूस किता होया आसी बोलांगे 2 विरियेबल हा. मान लोना न उसी विरियेबल बोल दिया. clear हो गया? so first question देखो, first part देखो, 4x square minus 3x plus 7. so तिया ना देखो, सिर्फ 1x यूस किता होया, बलां, x ही या, so this is one variable. ठीक है? पॉलिनॉमियल किया, यह दी पावर 2, यह दी पावर 1, यह दी पावर 0 हुआ. मतलब जदो, x दी पावर 0, 1, 2, 3, 4, 5, कुछ भी होवे, उन्हों असी पॉलिनॉमियल बोल दिया. So, this is polynomial. So, असी लिखता है कि, क्या होना? polynomial. clear हो गया? So, second देखो, second part, उन्हों ने पुछया, x square, y square plus under root 2. इदा मतलब y थो अड़ा की हो गया variable. पूरी equation चे सरफ एक ही y है, मतलब y तो लावा, x, z, t, q, कोई होरो टर्म नहीं यूस किती हुए. So, this is one variable. ठेक है, एक variable है थे विचे. So, देखो, equation की वानरी है, y square plus under root 2. जोड़ा, under root 2 अब चे constant term. constant मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6 ता ही value है. So, एदा मतलब एक ही हो जूगा, polynomial. clear हो गया? So, एक polynomial है. थर्ड पार्ट देखो, थर्ड पार्ट देविच किया, 3 under root T, plus T under root 2. हुन त्यान नहीं देखो, बचे, एथे वी T या, और एथे वी T या, एदा मतलब सिर्फ एक variable यूज की तो है, तासी लिखांगे, 1 विर्गे बला. हुन त्यान नहीं देखो, बचे, under root दा मतलब हुन दाया, half. So, अशी, जड़ी under root, आवला under root सी, एदी जगाते सी, half लिख देता, plus T under root 2. हुन देखो, बचे, एथे T दी पावर, और एथे T दी पावर. हुन T दी पावर, यहाँ, 0 होनी चाहिए, 1, 2, 3, 4, up to so on. कुछ भी होनी चाहिए, बट 1 over 2 नहीं हो सकती. ठीक है, अगर 1 over 2 आ रहे है, एदा मतलब एहे विर्गे, एह polynomial नहीं है, not polynomial. clear हो गया, polynomial क्यों नहीं है, क्योंकि एदी पावर जड़ी हाफ आरी, हाफ दे विच नहीं आनी चाहिए, 0, 1, 2, 3, कुछ भी हो सकती, बट हाफ नहीं हो सकती. ठीक है, सो next fourth part दिखो, fourth part दे विच किया, y plus 2 divided by y, हुन दिखो, ह भी y, y या, x, z, t, कोई होर विर्येबल नहीं आ रहे है, सो असी लिखांगे, only one विर्येबल, सिरफ एक विर्येबल हा, हुन आपा चेक करना कि ये polynomial है, ये नहीं है, ठीक है, आवले y नू y लिख्या रहे हैं दो, 2 दी जगाते 2, आवला y बच्चे जदो उपर जाएगा, y दी पावर गिनी आ जोगी, माइनस वान है, हुन साननों पता, y दी पावर याँ 0 होनी चाहिदी, ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, कुछ भी होनी चाहिदी, पट माइनस दी विच्च नहीं हो सागदी, अगर ये माइनस दी विच्चा तासी लिख दांगे, not polynomial, एदा मतलब ये polynomial नहीं है, clear हो गया, so आज दा last question, last part, first दा last part, x raised to the power 10, plus y raised to the power 3, plus t raised to the power 50, हुनते आना देखो, x, y, t, एदा मतलब ये थे किनने variables यूज हो रहा, 3 variables, तिन अलग-अलग variables यूज हो रहा, सो असे लिख देता, 3 variables, कि ये polynomial है, because देविच बच्चे y दियां ही पावर रहा, सारियां, 1, 2, 3, 4, 5 एदा positive terms ही है, ता yes, it is a polynomial, clear हो गया, so first part देविच देविच फाइव, further sub-part सी, जो सी इस वीडियो देविच, cover किते है, अगर किसी topic देविच कुछ ना समा लगया होए, तो तुझे नहीं पूछ साकती है, thank you so much,